Hey guys welcome to ideal tech guru. मेरा नाम विवेक है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि हम एक computer सिस्टम से pendrive की मदद से किसी दूसरे computer सिस्टम में कैसे जो है software को इंस्टॉल करेंगे। यानी कि हमारे पास इस computer सिस्टम में कोई software और इसे जो है हम अपने pendrive में कॉपी करके किसी अदर सिस्टम में हम अगर डालना चाहते हैं उस software को, उस एप्लीकेशन को, तो हम कैसे करेंगे, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। दोस्तों बेसिकली हम क्या करते हैं, जो हमारे computer सिस्टम के डेस्कटॉप पे जो हम शॉर्टकट बना के रखते हैं किसी भी एप्लीकेशन का, जैसे हम यहाँ पे बात कर लेते हैं टेली प्राइम का। मान के चलिए इस टेली प्राइम को जो है हमें किसी अदर सिस्टम पे इंस्टॉल करना है, तो बेसिकली आप लोग क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करके यहाँ से कॉपी करके अपने pendrive में डाल के देन इस pendrive को सिस्टम में लगा के इंस्टॉल करते हैं। तो ऐसे में जो है टेली प्राइम या जो भी software आप यहाँ पे कॉपी कर रहे हैं वो कॉपी नहीं होता है। एक्चुअल में हम कैसे जो है किसी भी software को कॉपी करेंगे जो हमारे सिस्टम में इंस्टॉल है और उसको pendrive में डाल के हम उस सिस्टम में कैसे इंस्टॉल करेंगे वो भी हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। सो वीडियो स्टार्ट करूँ उससे पहले चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। चलिए यहाँ पे जो है हम फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेंगे, सबसे पहले हमें जाना होगा दिस pc में। तो यहाँ से चलिए हम दिस pc में आ जाते हैं। यहाँ पे देखिए हमारे पास जो है एक यूएसबी ड्राइव हमने यहाँ पे लगा रखा है। तो इस यूएसबी ड्राइव में हम जो है अपना एप्लीकेशन डालेंगे, जो भी एप्लीकेशन को कॉपी करना चाहते हैं तो उस एप्लीकेशन को हम इसी में डालेंगे। ओके, तो यहाँ पे अगर आप अपना दिस pc ऑन कर लेते हैं तो उसके बाद आपको आना है सी ड्राइव के अंदर। यहाँ से चलिए हम सी ड्राइव ओपन करेंगे। सी ड्राइव जब आप ओपन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रोग्राम फाइल। देखिए हमारे पास प्रोग्राम फाइल का दो फोल्डर है, एक तो हमारा प्रोग्राम फाइल जो हमने अलग से बना रखा है और जो हमारा मेन प्रोग्राम फाइल है वो है ये। तो आप में एक ही फोल्डर होगा प्रोग्राम फाइल, तो आपको इस फोल्डर को ओपन करना है। अब इस प्रोग्राम फाइल को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपके computer सिस्टम में जो भी software या जो भी एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल कर रखा है आपने, उन सारे का डाटा आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे चेक करना है कि कौन से software को जो है आप दूसरे सिस्टम में इंस्टॉल करना चाहते हैं। देखिए हमारे सिस्टम में अभी ये सारे एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल है, हमने इसे जो है थर्ड पार्टी एप्लीकेशन हम ये इंस्टॉल कर रहे हैं। यहाँ पे आपको जो है हमेशा थर्ड पार्टी एप्लीकेशन दिखाएगा जो कि हम अलग से डालते हैं, जो बाय डिफ़ॉल्ट हमें computer सिस्टम में मिलता है वो चीज़ें हमें यहाँ पे शो नहीं होने वाले। तो ये सारे वो एप्लीकेशन है जिसको हमने बाहर से डाल रखा है या डाउनलोड करके हमने डाल रखा है। अब यहाँ पे हम आपको बताते हैं कैसे जो है कोई भी एप्लीकेशन को कॉपी करेंगे, उस एप्लीकेशन को pendrive में डालेंगे। जैसे हम बात करें ये वंडर से फिल्मोरा जो है एक एडिटिंग software है, वीडियो एडिटिंग, इसको जो है हमें किसी अदर सिस्टम में डालना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे फिर से क्लिक करते हैं तो देखिए इसके अंदर जो भी डाटा है ये सारे डाटा जो है आ जाते हैं, इनका जो भी डाटा है। तो हम आते हैं थोड़ा सा बैक, ये हमारा मेन फाइल है, इस डाटा को ऑन करते हैं फाइल को, तो ये इनका जो डाटा है वो हमें शो होता है। तो इस मेन फाइल को जो है हमें कॉपी करना होगा, तो कंट्रोल सी से जो है आप कॉपी कर लीजिए, अदरवाइज राइट क्लिक करके यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन आ जाता है। तो जो भी software को आप जो है डालना चाहते हैं, जैसे हम विनरार एक software है जो कि अनजिप करता है फाइल को, इसे अगर हम किसी सिस्टम में डालना चाहते हैं दूसरे में, तो इसके जो डाटा है इस पर हम क्लिक करेंगे, देखिए ये सारे डाटा है। तो हम एक बैक आते हैं, इसके जो है हम यहाँ पर राइट क्लिक करके इसको कॉपी कर लेंगे। तो जो भी एप्लीकेशन को आप जो है दूसरे सिस्टम में डालना चाहते हैं तो सबसे पहले आप यहाँ से आके सी ड्राइव के अंदर प्रोग्राम फाइल के अंदर उनके डाटा को कॉपी करेंगे। उसके बाद आपको आ जाना है अपने pendrive में। चलिए हमारे पास जो है ये pendrive है और यहाँ पे आप उसी फोल्डर को पेस्ट कर लीजिए या एक नया फोल्डर बना के भी उनके डाटा को पेस्ट कर दे सकते हैं। चलिए यहाँ पे जो है हम एक उसी फोल्डर को डायरेक्ट यहाँ पे पेस्ट कर दिए। देखिए ये फोल्डर हमारा जो है यहाँ पे आ चुका। अब इस अप, इस फोल्डर को हम ओपन करेंगे तो इसके अंदर देखिए सारा कुछ जो है हमें शो होने लगेगा। अब आपको क्या करना है, अपने इस pendrive को हटाना है और जिस भी सिस्टम में इंस्टॉल करना चाहते हैं इस एप्लीकेशन को या इस software को उसमें लगाना है और इसी फोल्डर के अंदर आ जाना है जहां आपने कॉपी करा है। इसके अंदर आप जिस भी software का नाम है, जिस भी software का आप जो है इंस्टॉल करना चाहते हैं, जो भी software, उसके नाम से एक आपको यहाँ पे फाइल मिलेगा। देखिए ये जो software है वो विनरार करके था, तो विनरार करके यहाँ पे फाइल है, लेकिन यहाँ पे कई सारे फाइल है विनरार, तो इसमें आपको टाइप के अंदर दिखेगा ये एप्लीकेशन। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ये टाइप के अंदर एप्लीकेशन और उसी एप्लीकेशन के नाम से हमें वो फोल्डर मिल जाएगा। तो इस पर हम जो है डबल क्लिक करके या राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्टर करके हम इस ऐप को जो है या इस software को इंस्टॉल कर सकते हैं। वंडर शेयर का हम बात करते हैं फिल्मोरा का, तो ये उनके अंदर का डाटा है। इसमें हमारा डब्लू से शुरू होता है तो हम डब्लू से नीचे आएंगे, वंडर शेयर सर्च करेंगे तो देखिए यहाँ पे डब्लू से ये रहा हमारा वंडर शेयर फिल्मोरा, और टाइप में आप चेक करेंगे कि एप्लीकेशन होना चाहिए। अब इस पर हम क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करके यहाँ से रन एज अ एडमिनिस्टर करके हम इसे जो है अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है हम किसी भी एक सिस्टम से अपने software को उठा के किसी नए सिस्टम में जो है हम उस software को डाल सकते हैं बिना इंटरनेट के मदद से। आई होप आपको सारा कंसेप्ट क्लियर होगा। इसके बावजूद भी कोई डाउट है तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।